फिल्कुल लाब मांसी देखे आज एक बहुत ही अच्छा रीबांग सेशन कहना होगा क्योंकि आज एक्सपाइडी थी तो शॉप्स जो थे वो बहुत अच्छ से कवर हुए इंफाइक एक्सपाइडी की जो रेंज हमें लग रहे थी वो 17-200, 17-17-17-200 के बीश में थी लेकिन आप 17-200 के ऊपर जाता हुए से बाजार को इस फक्त देख रहे हैं सारे ही सेक्टर में आपको आज एक अच्छा सा बाइंग बाउट दिखाई दिया पूरी अगर आप स्क्रीन देखेंगे तो ग्रीन दिखाई देगी इन फाक्ट और इन स्मेश मेजर ली जो आपके स्पे इसी देखने को मिली थी उसका रीजन है HUL के नंबर्स जो ग्रोथ और गाइडन्स जो मैनेश्मेंट की तरफ से आई ना सिफ HUL बलकि रबाप एफेक्ट आपको मारिको नेस्प्ले जिससे स्टॉक्स में भी देखने को मिला दूसरा जो बजिंग पैक था वो इनरजी पैक and largely driven by Reliance तो यह एक बड़ी आप रैली देख रहे हैं निफ्टी पर उसका major contribution आपको Reliance की तरफ से मिला पूरा एनरजी पैक बाजेंग है जब से जी आरेंस इंप्रूब्मेंट की बात हो रही है अच्छाइसो की उपर तक Reliance को आपने आज ट्रेड होते हुए दिखाई दिया Reliance, चिन्नाई, पैठो, MRPL पूरा refinery space आप देखें तो वहां पर एक अच्छी बस थी आज अच्छी movement आज के दिन भी थी उसके लावा दूसरे और गेनर्स की बात करें तो LNT ने एक अच्छ मंदल चंबल फटलाइजन यहां पर आपको आज एक अच्छा मूव देखने को मिला इसके लवाद जो दूसरे स्पेसे से जहां से अच्छी तेजी देखने को मिरी basis of the results HDFC life 4% तेज और उसके बाद आपने देखा आई से से प्रुडेंशल तो पूरा AMC space, insurance space इसमें आप कल से एक buzz देखे ते लेकिन आज पूरा insurance space buzzing था क्योंकि HDFC life के अच्छे numbers आए Indian hotels, one of the top gainers of ethono था, up till 2 o'clock also, वहाँ पर बड़ा reason था कि जिसना से Indian hotels के numbers आए, उसके बाद पूरा hotel space आपको जिसना से buying momentum पीछे के दिनों में भी दिखाया है, पूरा rub-off effect आपको, open-up theme से जोड़ोए कुछ countess में भी देखने को मिला losing sectors के अगर हम बात करें, losers में भी एक बड़ा जो number losers की तरफ था, वो था बजाच auto, auto space जहां सबसे इस वक्त buzzing है, बड़ी underperformance से बाहर निकल रहा है, already moves पर है, चाहिए मारुती का counter हो, two-wheeler space के counters हो, लेकिन बजाच auto ने आज इस सपॉइंट किया, post the numbers, उसके अलाबा, media counters ने आज ड्राइब किया, media sector एक ऐसा sector था, जो loser था, और कुस रीजन था, TV18 के, जिस आसे TV18 में crack दिखा, because of equity, जो TV18 में sell-out हो रही है, उसका एक बड़ा reason था, हिंडाल को आपने आज देखा, वो भी एक loser था, जिसने बाजार को नीचे के तरफ खीचा, लेकिन expiry 17 200 के ऊपर जिसे बाजाराज तोरने में काम्याब दी रहा है, so that's all.